नापपुर नाम के जंगल में तीन चोर थे जावास, कालू और तिलू ये बहुत शाथित चोर थे और जंगल के सेट लोगों के यहां से बोरिया भर कर पैसे चुराते थे लेकिन उनसे भी इंटेलिजेंट इनस्पेक्टर पीलू उन्हें पकड लेती है और उनकी पिटाही क कर देती है जेल से छुटने के बाद वो तीनों एक जगा मिलते हैं जावास कहता है दोस्तों ये इनस्पेक्टर पीलू बहुत ही खतरनाक है वो बहुत अडवांस तरीके से काम करती है और हम जैसे चोर की अच्छे से कुटाई भी कर देती है तो कालू कहता है अब हमें भी थोड़ा टेक्निकली अडवांस होना पड़ेगा तो तिलू बोलता है मेरा एक दोस्त है जो उड़ने वाला क्यामरा चलाता है हम पीलू के सामने ही चोरी कर लेंगे और उसके हाथ भी नहीं लगेंगे तो जाबास कहता है बहुत अच्छा तिलू अपने दोस्त को बलाओ फिर टिलू का दोस्त आकर उन्हें उड़ने वाला कैमरा ओपरेट करना सिखा देता है फिर तीनों घर में ढाका डालते हैं और ड्रोन में बांध कर उसे दूसरे तरफ भेज देते थे पोलिस के सिर के उपर से ड्रोन से चोरी हो जाती थी और पोलिस कुछ नहीं कर पाती थ एा बहुत दिनों तक चलता रहा पीलू सोच में पढ़ जाती है कि वह तीनों चोरों को सड़क में ही देख रही है लेकिन चौरिया लगातार हो रहे हैं मुझे तो अभी अभी इन तीनों ऑ पर ही चौरी का शक है जरूर ये चौरिया कर रहे है ुई कैसे मुझे इन पर ज जाती रहती है तो वो आसमान की तरफ भी देखती है और उसे एक उड़ने वाला कैमरा दिखाई देता है अब मैं इन शातिर चोरों को सबक सिखाऊंगी अपने कॉंस्टेवल के साथ पीलू एक प्लान बनाती है मैं जैसा कहती हूँ वैसा ही करना अब उन तीनों की खैर नही एक अमीर सेट का घर खाली था वो सभी शाधी में बाहर गए थे तीनों चोर उसके घर में चोरी किये और ड्रोन से पैसे उड़ाने लगे देखा पीलू मैडम कितनी बेवकूफ है तो कालू कहता है कंगाल कर देंगे और पोलिस देखती रहेगी तो टिलू बोलता है बहु में उड़ रहा था तभी वहाँ पर पीलू और उसके दो और कॉंस्टेबल पतंग में उड़कर उस ड्रोन को गिरा देते हैं ये देखकर जावास टिलू और कालू चोंक जाते हैं अब मैं तुम तीनों पर मुसीबत बन कर गिरूंगी ऐसे पीलू कहती है फिर पीलू उस जूट के पैकेट को उन तीनों पर फेक देती है और वो जैसे ही उसे कैच करते हैं पीलू और उसकी कॉंस्टेबल उन्हें पकड़ लेते हैं लो पकड़े गए ना आखिर नकल में भी अकल चाहिए जो मेरे पास तुमसे ज्यादा है इस तरह से पीलू उन चोरों से जंगल को निजात दिलाती है एक छोटी से गाउं में पीलू चिडिया रहती थी उसका बेटा टिलू और बहु बबली भी उसी के साथ रहते थे लेकिन टिलू और बबली को पीलू का साथ रहना पसंद नहीं आता था पीलू की एक बेठी भी थी उसकी एक अमीर घर में शादी हो चुकी थी शादी के बाद वो अपनी मा से अच्छा विवहार नहीं रखती थी मा मैं तुमसे कुछ कहना चाता था मेरे आमदनी बहुत कम है मैं तुम्हारा खर्चा सहन नहीं कर पा रहा हूँ और गाओ में व्रधाश्रम भी नहीं है जहां मैं आपको छोड़ कर आ सकूँ मेरे पूरी पगार घर चलाने में ही चली जाती है मुझे बच्चे होंगे तो उन्हें स्कूल कैसे भेजूंगा ये भी मैं सोचता रहता हूँ कुछ दिन पिंकी दीदी के यहां चली जाओ बेटा अपनी बेटी के ससुराल में मैं कैसे चली जाओ चल तुझे तकलीफ ना हो तो मैं ये कोशिश करके देखती हूँ फिर पीलू अपनी बेटी के ससुराल चली जाती है बेटी पिंकी क्या मैं तुम्हारे यहां कुछ महिने रुक सकती हूँ वो क्या है न तिल्लू की आमदनी कम है तो वो मुझे तेरे यहां रुकने के लिए भेजा है अरे मा मैं तो अपने पठी के साथ आज ही स्वेटजरलेंड जाने वाले हूँ मैं तुम्हें यहां कैसे रख सकती हूँ पीलू ये सुनकर बहुत दुखी हो जाती है वो रोने लगती है हे भगवाल इस बुढ़ापे में मेरे बच्चे कैसे है जो मुझे सहारा नहीं दे सकते फिर थोड़ी देर में कुछ सोच कर वो एक सुनार के पास चली जाती है सुनार भाईया आप ये अंगुठे गिरवी रख लो और मुझे इसके कुछ पैसे दे दो इस अंगुठे आपको मैं पांच हजार ही दे सकता हूँ पीलू बहन पीलू उन पांच हजार को लेकर एक छोटी सी किराय की जोपडी में चली जाती है इन पैसों से तो एक ही महिने का गुजारा होगा उसके बाद मेरे पास खाने के लिए भी पैसे नहीं बचेंगे मुझे कुछ काम शुरू कर देना चाहिए लेकिन इतनी पैसे से मैं सिर्फ रोटी बनाने का काम ही शुरू कर सकती हूँ फिर अगली ही दिन से पीलू रोटी और आलू की सबजी बना कर एक चौक में बेचने लगती है रोटी सबजी ले लो रोटी सबजी, गर्मा गरम रोटी सबजी, ताजी ताजी रोटी सबजी ले लो तो वहाँ सुंद्री आती है और पुछती है, बहन एक प्लेट रोटी सबजी कितनी की होगी? सिर्फ 20 रुपी की 3 रोटी और सबजी है एक प्लेट मुझे देना तो सुन्दरी रोटी सबजी खाती है वा बहन तुमने तो कम्माल की रोटी सबजी बनाई है ये लो पैसे मैं और भी लोगों को तुम्हारे पास भीजूंगी गरीबों को इतना स्वादिष्ट और अच्छा खाना नसीब नहीं होता वो सब बहुत खुश होंगे घर लोटते समय पीलू को दो भीकारी चडिया मिलते हैं पीलू उन दोनों चडियों को रोटी दे देती है इस तरह से जल्दी ही पीलू की दुकान चल निकली और उसके पास इतने ग्रहक आये कि वो अखिले काम नहीं कर सकती थी पीलू रोज रोटिया बनाती और दो रोटिया वो उन भीकारी चडियों को दे देती थी मेरी रोटी सबजी लोगों को बहुत पसंद आ रही है लेकिन अब मुझे और लोग चाहिए होंगे क्यों ना मैं उन भीकारी चडियों को काम पर रख लेँ सुनो तुम दोनों यहाँ पर भीक मांगती हो मैं तुम्हें काम दे सकती हो अपनी दुकान में अगर तुम करना चाहो तो बहन मेरा नाम लवली है मैं एक अमीर घर से थी लेकिन मेरे बच्चों ने मुझे घर से निकाल दिया तो मैं यहाँ हो मैं भी अच्छे घर से थी, बेहन मेरी भी यही कहानी है, हम तुम्हारे साथ काम करेंगे और मेहनत से पेशे कमाएंगे ये सुनकर पीलू बहुत खुश हो जाती है और फिर तीनों चिडिया मिलकर टिफिन का काम शुरू कर देते हैं और बहुत जल्द ही पूरे जंगल में सिर्फ पीलू का टिफिन चलता है, पीलू अपनी आमदनी का तीन हिसा कर देती है और तीनों बहुत अच्छे से रहने लगते हैं, ऐसे ही एक दिन पीलू का बेटा उसकी दुकान में आता है मा तुम तो बहुत महनती हो, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारा खयाल नहीं रखा, अब मुझे पचतावा होता है कि मैंने तुम्हें किस हाल में छोड़ दिया था बेटा, अब मैं दूसरे बूढ़े लोगों को मदद करूँगी, तुम चिंता मत कर, तुम लोग मेरे बच्चे थे और रहोगे फिर उस दिन से टिल्लू भी अपनी मा का उसके काम में हाथ बटाने लगा और पूरी इमानदारी से बुज़ुर्गों के लिए काम करने लगा, फिर वो सब हसी खुशी रहने लगे मन चाहे वर्दान लो, हमें यही वर्दान चाहिए, आप अपना वर्दान वापस लिजिए, मेरी मती ब्रश्ट हो गई थी गोंडा नाम की राज में सुरजभान नाम का एक राजा राज करता था, उसके बहुत ही सुन्दर पुत्र था, जिसका नाम था स्वरण पुत्र सुरजभान अपने पुत्र से बहुत प्रेम करता था मगर उससे भी ज्यादा वो प्रेम करता था स्वरण पे इसलिए अपने पुत्र का नाम भी स्वरण पुत्र रखा था उसकी खजाने में सोने का भंडार था उतना सोना दुनिया के किसी भी राजा के खजाने में नहीं था इसके बाद भी खजाने में जितना सोना बढ़ता सुरजभान की सोने की लालज भी अधिक होती जा रही थी उसका दिन का अधिकांच समय खजाने में ही निकला जाता था सोने की लालज की वज़े से अक्सर वो अपने पुत्र को अन देखा करता था खजाने की वो कोना खाली पड़ा है उसको भी सोने से बर देना है मंत्री जी इस बार की फसल के कर और एक सोने का सिख्खा बढ़ा दो जी हाँ प्रभू मगर अगर मगर कुछ नहीं मंत्री की बात सुनके राजा को लबता है कि यहाँ काम नहीं करने वाला है मगर उसकी सोने की लालज इतना बढ़ गया था कि वहाँ अन जल त्याग कर इश्वर की कठोर उपासना में लग गया उसकी तपस्या से प्रसन इश्वर दर्शन देते हुए गहते हैं बोल वत्स मन चाहे वर्दान लो क्या चाहिए तुमें हे बगवान मुझे ये वर्दान दे कि मैं जिस किसी वस्तु को भी चूँँँ वो सोना हम जायें इश्वर को सूरजभान की लालज समझ में आ देई थी वर्दान देने से पूर्व उन्होंने आगा किया राजन वर्दान मांगने से पहले अच्छी तरह से सोच विचार कर लिया है। तो सूरजबांग संपूर्ण शृद्धा से और अविनम्र होके कहते हैं हे इश्वर मैं इस विश्व के सबसे बड़ा धनी राजा बनना चाहता हूं हमने संपूर्ण सोच विचार कर लिया है। हमें यही वर्दान चाहिए। इसकी लालज की बुद्धी सही होने वाले नहीं हैं यह शंकर भगवान को पता चल गया और वो तधास्तू कहते हुए वहां से गायब हो गये। राजा सूरजभान यह वर्दान पाकर खुशे से पागल हो गया था। दूसरे हे दिन सोकर उठने के उपरांथ अपनी शक्ती पर रखने के लिए उसने अपने पलंग को छूकर देखा। वह पलंग सूने का बन गया। सूरजभान बहुत खुश हुआ। दिन भर वहा सुधबुद खोकर अपनी महल की हर चीज को सोने में परिवर्तित करने में जुट गया। उसे अपनी खान पान तक की चिंता नहीं थी। शान को सूरजभान ठक गया था। उसे जोरों से भोक भी लगी थी। अपनी सेवकों को भोजन परोसनी के लिए कहता है। जैसे ही सूरजभान भोजन को हाथ लगाता है, वहा सोना बन जाता है। अब सोने को तो खा नहीं सकते, तो गुस्से से तिल मिलाते हुए वो उठकर बहार आ जाता है। ऐसे ही ठेलते हुए अपने उध्यान में जा पहुँचता है। वहाँ वह देखता है, अपना छोटा बेटा स्वरण पुत्र वहाँ खेल रहा है। उसकी खेल कूद देखकर राजा की मन में पुत्रवातसल उमड कराता है। कुछ ख्षणों के लिए अपनी भूक भी भूल जाता है। जब स्वरण पुत्र पिता को वहाँ उध्यान में देखते हैं, तो प्रेन से दड़ के आके गले लग जाते हैं। विधी की विपरियास ये था कि स्वरण पुत्र भी स्वरण में बदली हो गया। सूर्य भान रो रो कर केहने लगा, कहते हुएं फिर से रोने लगता है, उस पर दया आकर इश्वर फिर से तथास्तु बोलते हैं और हवा में लीन हो जाते हैं। स्वरण पुत्र फिर से इंसान बनता हुआ देख, सूरज भान बहुत खुश होता है और अपनी गलती की अपनी लालसा की उसे पश्चाता भी होता है। सूरज भान अपनी पुत्र को गले लगा कर खुशी की आसू बहाते हैं। उनका लोग खत्म हो गया था और संतुष्टी की जीवन की ओर यात्रा शुरू कर देते हैं।